हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है LearnIT के एक और नए वीडियो में। और बिना टाइम वेस्ट किए चलिए नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे topic 1 के बारे में, जो कि है नाइन्थ क्लास का chapter 1, matter in our surroundings. तो आगे बढ़ने से पहले हम पढ़ लेते हैं इंट्रोडक्शन के बारे में। तो इंट्रोडक्शन हम पढ़ेंगे सबसे पहले MATTER का। अब MATTER है क्या? बेसिकली देखा जाए तो आसपास में आपके जितनी भी चीज़ें हैं, जिस जिस भी चीज़ पे आपकी नज़र पड़ेगी वो सभी चीज़ MATTER की बनी होगी। जैसे कि आपकी पेंसिल, पेन ले लो, टेबल जिस पे आप बैठे हैं, खाना जो आप खाते हैं, कपड़े जो आप पहनते हैं और आपके घर की दीवारें तक भी किस चीज़ से बनी होगी? MATTER से बनी होगी। इसका मतलब है कि MATTER से ही पूरा यूनिवर्स बना हुआ है। अब बात करते हैं इसकी डेफिनेशन के बारे में। तो इसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है? अब MATTER ऐसी चीज़ हो सकता है जो स्पेस में जगह को ले, मतलब अगर हमारी बॉडी है तो हमारी बॉडी भी क्या कर रही है, इस पूरे स्पेस में कुछ ना कुछ तो जगह लेती है। हम में कुछ वजन होता है तो MATTER के अंदर भी कुछ वजन होगा। बात करते हैं हम पे कुछ भी चीज़, हवा चलेगी, कोई हमें धक्का देगा तो हम क्या करेंगे, उसके खिलाफ रेजिस्टेंस देंगे, यानी उसके खिलाफ लड़ेंगे। तो सेम टू सेम MATTER की डेफिनेशन हो जाती है कि ऐसी सारी चीज़ें जो स्पेस में ऑक्यूपाई करें, उसमें मास हो जिसके कारण ग्रेविटी उसको ज़मीन पर रख सके और कुछ ना कुछ फोर्स को अप्लाई कर सके या रेजिस्टेंस हो सके। ये होती है एक डेफिनेशन MATTER की। english में पढ़ें तो कहलाती है it is anything that occupies space and has mass and offers resistance to any kind of applied forces. Second thing, अगर आप यूनिवर्स की बात करते हो तो यहाँ पर जितने भी सब्सटेंस है, जितनी भी मटेरियल आप देख सकते हो और जो नहीं भी देख सकते हो, उन सारी चीज़ों में किसका हाथ है? MATTER का ही है। मतलब MATTER से ही पूरी दुनिया बनी है। एक एक सब्सटेंस जो भी है दुनिया का, यूनिवर्स का, से बना हुआ है, MATTER से बना हुआ है। जहाँ तक कि हम भी MATTER से ही बने हुए हैं। नेक्स्ट सेगमेंट के बारे में बात करते हैं तो आता है यहाँ पर कंपोजिशन ऑफ MATTER, मतलब MATTER किन चीज़ों से मिलके बना है। अब देखा जाए तो इंडियन फिलोसॉफी के हिसाब से या पुराने ज़माने के हिसाब से जिन या विद्वान लोग थे, उन्होंने हमको ये बताया है कि हमारी जो दुनिया है, जो पूरी की पूरी यूनिवर्स है, ये बेसिकली पांच चीज़ों से मिलके बनी है, फाइव कॉन्स्टिट्यूएंट से मिलके बनी है, जिसको उन्होंने नाम दिया तत्व। तो यहाँ पर हमको जो पांच तत्वों के बारे में पता है वो है एयर, जिसको हम वायु बोलते हैं hindi में, अर्थ पृथ्वी, वाटर, जल, फायर, अग्नि एंड स्काई। तो लास्ट में आता है आकाश। पृथ्वी, जल से ही कहीं ना कहीं मिलके आपस में किसका फॉर्मेशन हुआ है, पूरे के पूरे MATTER का फॉर्मेशन हुआ है। और अगर MATTER को आप तोड़ोगे तो ये पांच चीज़ें ही उसमें से निकलने वाली है। या तो वो किसी एयर का हिस्सा होगा, अर्थ का हिस्सा होगा, पानी का हिस्सा होगा, अग्नि का हिस्सा होगा या आकाश का हिस्सा होगा। नेक्स्ट सेगमेंट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आता है कि ये जो MATTER है वो बना हुआ किस चीज़ से है। तो देखा जाए तो MATTER बहुत ही छोटे पार्टिकल से मिलके बना है। मतलब छोटे-छोटे पार्टिकल्स जब आप मिक्स करोगे या आपस में क्लम्प करोगे तब जाके आपको फॉर्मेशन मिलेगा MATTER का। इसका मतलब है अगर MATTER को तोड़ोगे तो क्या मिलेगा आपको, PARTICLE। जैसे कि हम बोल रहे हैं कि PARTICLE को आप जोड़ोगे तो MATTER बनेगा, तो MATTER को अगर आप तोड़ोगे तो आपको सेम मैनर में क्या मिलेंगे, छोटे-छोटे पार्टिकल्स देखने को मिलेंगे। अब ये PARTICLE की साइज भी क्या होती है, बहुत ही ज़्यादा छोटी होती है। तो PARTICLE भी आगे जाके दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। पहला कहलाता है ATOM और दूसरा कहलाता है MOLECULE। तो हम इस पूरे टॉपिक से ये समझ सकते हैं कि MATTER बना है PARTICLE से और PARTICLE बने हैं ATOM और MOLECULE से। इसका मतलब है MATTER अल्टीमेटली किस चीज़ से बना होगा, एटम्स और MOLECULE से। अब इस अगले सेगमेंट में हम जो बात करने वाले हैं वो है प्रॉपर्टीज ऑफ MATTER की। मतलब यह MATTER कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज दिखाते हैं। जब वो एक पार्ट की सारा का सारा MATTER किस चीज़ से बना है, छोटे-छोटे PARTICLE से मिलके बना है। और ये छोटे-छोटे PARTICLE आगे जाके किस में डिवाइड होते हैं, एटम्स और MOLECULES के अंदर। इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ने के लिए हमको एक थियरी के बारे में पढ़ना पड़ेगा जिसको कहते हैं KINETIC THEORY OF MATTER। अब इस KINETIC THEORY OF MATTER के अंदर कितने पॉइंट का मतलब यह है कि जितने भी MATTER के अंदर जो भी मटेरियल लगा हुआ है वो किस चीज़ से बना हुआ है, स्मॉल PARTICLE से मिलके ही बना हुआ है। सेकंड के बारे में बात करते हैं तो these particles have space in between them. मतलब आप जितने भी MATTER के अंदर कंप्राइजेस PARTICLE की बात करोगे तो हर एक PARTICLE के बीच में आपको क्या देखने को मिलेगा, कुछ ना कुछ स्पेस देखने को जरूर मिलेगा। थर्ड बात करते हैं पार्टिकल्स आर कंटिन्यूस मूविंग। इसका मतलब यह है कि अगर आप किसी भी चीज़ के अंदर MATTER की प्रॉपर्टी को देखोगे तो उसके अंदर जितने भी छोटे-छोटे पार्टिकल्स होंगे वो एक जगह चुपचाप नहीं बैठेंगे, क्योंकि उनके अंदर कौन सी एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी, जिसके कारण वो कंटिन्यूस इधर से उधर मूव करेंगे। हम आगे टॉपिक के अंदर और पढ़ने वाले हैं कि कितने काइंड्स के MATTER होते हैं, कितने फॉर्म्स में प्रेजेंट होते हैं, जैसे SOLID में कैसे हैं, LIQUID में कैसे हैं, GASES में कैसे हैं। और हम जब SOLID को देखते हैं तो वो तो मूव करता ही नहीं है, LIQUID जरूर मूव कर सकता है और गैस तो बिल्कुल मूव कर सकता है। इसको भी हम आगे डिस्टिंग्विश करने वाले हैं। और लास्ट पॉइंट के जहां तक बात करते हैं तो उसमें लिखा है द पार्टिकल्स अट्रैक्ट ईच अदर।
इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर अट्रैक्टिव फोर्स लगता है। जब हम काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं, दो पार्टिकल्स की बात करते हैं, तो इनके बीच में कौन सा फोर्स होता है? काइनेटिक एनर्जी का फोर्स होता है और अट्रैक्टिव फोर्स होता है, जिसके कारण ये पार्टिकल्स आपस में क्या करते हैं, अट्रैक्ट होते हैं। अब हम बात करने वाले हैं इस टॉपिक के या इस वीडियो के लास्ट टॉपिक के बारे में, जिसको कहते हैं particles of matter are continuous moving. अब आप बोलोगे कि ये वाला टॉपिक किससे रिलेटेड है, तो अभी हाल हमने जो इसके पहले वाला टॉपिक पढ़ा था, जिसमें हमने पढ़ा था kinetic theory of matter, उसमें जो सेकंड पॉइंट था वो कहता है these particles have space in between them, और तीसरा particle बोलता है या तीसरा पॉइंट बोलता है द particles are continuous moving. तो उसी को हमने इस टॉपिक के अंदर पार्टिकल्स मूव करते हैं, तो देखा मूवमेंट दिखाते हैं या मोशन दिखाते हैं। अब आप बोलेंगे मोशन का मतलब, मोशन का मतलब होता है जब कोई सी चीज़ अपनी जगह से डिस्प्लेस हो एक जगह से, तो उसको भी हम क्या बोलेंगे, मोशन। तो बात करते हैं पहले पोर्शन के बारे में जिसको बोलते हैं ट्रांसलेटरी मोशन। अब ट्रांसलेटरी मोशन है क्या? जब कोई particle किसी स्ट्रेट लाइन में जाता है बिना किसी डायरेक्शन को चेंज करें, और अगर डायरेक्शन चेंज करता भी है तो उसमें कोई एनर्जी का लॉस नहीं होता है, तो उस टाइप के मोशन को हम बोलते हैं ट्रांसलेटरी मोशन। इसका मतलब है कि एक सीधे पाथ पे या कर्व्ड पाथ पे आप जाते जाओगे या कोई बॉडी या कोई particle मूव करेगा तो उसको बोलेंगे हम ट्रांसलेटरी मोशन। अब किस में ज़्यादा और किस में कम होता है, जैसे कि हम तीन पार्ट्स को देखें गैस के फॉर्म में, तो यहाँ पर मैक्सिमम जो ये मूवमेंट दिखेगा वो सबसे कम किस में मिलेगा, solid फॉर्म में दिखेगा। जब हम किससे कंपेयर करते हैं, liquid से कंपेयर करें, मतलब liquid को बीच में बिठाते हैं हम, और अगर देखते हैं कि ट्रांसलेटरी मोशन किस में ज़्यादा होगा तो liquid में बीच वाला होगा, GASES में सबसे ज़्यादा होगा और solid में सबसे कम होगा। नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं तो उसके अंदर आता है रोटेशनल मोशन। अब रोटेशन, जैसे कि हम क्लासेस में भी क्या करते हैं, रोटेशन लेते हैं, एक आगे जंप करते हैं, फिर आगे वाला बच्चा पीछे जंप करता है जो फर्स्ट पे बैठा है, ऐसे ही करके हम क्या करते हैं, हमारे टर्न्स लेते हैं। तो वैसा ही particle भी मूवमेंट करता है। अगर आप एक ही जगह पे अगर घूमने लग जाओ तो उस टाइप के मोशन को बोलते हैं हम रोटेशनल मोशन। तो इसको सेट करते हैं हम particle के नाम से कि जब particle अपनी ही जगह पे खड़े होके घूमना चालू कर देगा तो उस टाइप के मोशन को बोलेंगे रोटेशनल मोशन। एग्जाम्पल सिंपल सा है कि अर्थ क्या करती है और सन के आसपास भी घूम रही है, सन के आसपास घूम रही है तो वो मोशन हो गया ट्रांसलेटरी मोशन।
और रोटेशनल मोशन क्या होगा, जब अपनी एक्सिस पे घूमती है और दिन और रात बोलते हैं रोटेशनल मोशन। अब किस में ज़्यादा और किस में कम है, तो GASES में सबसे ज़्यादा होता है क्योंकि वो बिल्कुल फ्री होती है, और LIQUID में कम होता है जब हम कंपेयर करें किससे, गैस से। और ऑब्वियसली SOLID में हो नहीं सकता क्योंकि वो मूव अपनी जगह पे नहीं करेगा, क्योंकि SOLID का एक डेफिनेट स्ट्रक्चर है, उसको एक बेसिक बॉडी दे दी है। लास्ट बात करते हैं हम वाइब्रेशनल मोशन के बारे में। अब वाइब्रेशनल मोशन का मतलब होता है हमारा मोबाइल अगर वाइब्रेट करता है तो वो क्या करता है, हिलना चालू कर देता है और अपनी जगह से डिस्प्लेस होना चालू कर देता है। तो अगर एक particle क्या कर रहा है, टू एंड फ्रो का मोशन दिखाता है, मतलब आगे मूवमेंट दिखा रहा है ना कहीं दूसरी जगह पहुंचे, मतलब अपनी ही जगह पे आगे पीछे हो रहा है, तो उस टाइप के पोजीशन को या उस टाइप के मोशन को हम बोलेंगे वाइब्रेशनल मोशन। निकलता है SOLID के अंदर, और क्योंकि SOLID के अंदर कौन सा स्ट्रक्चर होता है, बहुत ही रिजिड स्ट्रक्चर होता है। अब आप बोलोगे रिजिड क्या है, तो रिजिड का मतलब होता है टफ स्ट्रक्चर होता है, बहुत ही प्रॉपर अमाउंट ऑफ स्ट्रक्चर उनका बना हुआ रहता है, उनको सकते हैं हम। आशा है कि आपको सारे टॉपिक्स इजीली समझ में आ रहे होंगे। हम LearnIT पे आपके लिए इजी और सिंपल लर्निंग मटेरियल बनाते रहते हैं, जिसके कारण आपकी लर्निंग और लिसनिंग कैपेबिलिटीज़ इंक्रीज होती रहेगी। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक हार्ड लगता है या कुछ टॉपिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप अपडेटेड रहें। Stay healthy, stay fit, bye bye.